हम लोग कहते थे उन्नीस से पहले जब देश अंग्रेजों के हाथों में था, आज भारतीय जनता पार्टी के सरकार में ये देश की जनता को अंग्रेजों जैसा बर्ताव करने के लिए सरकार तैयार बैठी है। यानी कि आपने बंदर बनाने का काम कर दिया। एक होता गाँव में मदारी वाला होता है, डमरू बजाता है, बंदर को नचाता है, उससे पैसा लेता है। देश की जनता को आप बंदर बनाना चाहते हो? भैया आपसे शासन नहीं चल रहा तो छोड़ के जाइए। ये कहते हम तो फकीर हैं, चल देंगे। फकीर हो, चौदह लाख का सूट पहनते हो, एक लाख की घड़ी लगाते हो, डेढ़ करोड़ की क्या नाम है पहनते हो अंदर में सब कुछ, और कहते हो हम गरीब आदमी हैं। हर चीज को ये अब पाकिस्तान हिंदुस्तान से जोड़ना शुरू कर देते हैं। अभी हमारे किसान भाइयों का आंदोलन को इन्होंने खालिस्तान से जोड़ा, ये कह रहे खालिस्तान है। शर्म नहीं आती तुम लोगों को? उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले देश आजादी में, जब देश आजादी में फांसी चढ़ने वाले लोग थे, 121 लोग थे, 121 लोगों को फांसी पे चढ़ने वाले 93 तिरानवे हमारे सरदार भाई थे। तब आप कहां चले गए थे? 2600 लोगों को जब आजीवन कारावास हुआ था, उसमें 2100 हमारे सरदार भाई थे, तब कहां तुम लोग चले गए थे? तो देश का प्रधानमंत्री हिटलर शाही निभाना चाह रहे, किसानों को दाना आप छीनना चाह रहे हो, किसानों को आप दाना डालना चाह रहे हो। देश का किसान अगर धरती चीर सकता है तो देश की सरकार को फाड़ के रख सकता है, सरकार को गिरा सकता है, दूसरी सरकार चुन सकता है। तीस से चालीस परसेंट सांसद और विधायक जो अनपढ़ बैठे, दसवीं फेल है, और ये किसान जो एम एमएससी किया हुआ, बीटेक किया हुआ, जिसको रोजगार नहीं है, वो किसानी का काम कर रहा है। इस देश में अब यही रह गया है। कोरोना काल में इन्होंने पीएचडी किया हुआ बंदा 205 रुपए में जो मनरेगा था, मनरेगा में इन्होंने देने का काम किया। एक पढ़ा लिखा डिग्रीधारी जाकर के 200 रुपए में फावड़ा उठाए। यही देश की सरकार चलाने वाली है, यही नौकरी देने वाली है। 2014 से पहले भारतीय जनता पार्टी कहती थी हर साल दो रो, दो करोड़ रोजगार देंगे। कहाँ गया रोजगार? साढ़े छह साल में चौदह करोड़ नौकरियां आपने खत्म करने का काम कर दिया। सारी सरकारी संपत्तियां पिछली सरकारों में थी, भारतीय जनता पार्टी के सरकार में पंचानवे परसेंट कंपनियां इन्होंने प्राइवेट हाथों में देखने का काम किया। आप किसी भी कंपनी को उठा के देख लो, कौन सी कंपनी में जान रह गया। बीएसएनएल के इन्होंने क्या काम किया, मारुति का क्या हाल कर दिया, रेलवे को आपने प्राइवेट कर दिया, बैंकों का निजीकरण कर दिया। इस देश को क्या करना चाहते हो? हम लोग कहते थे उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले जब देश अंग्रेजों के हाथों में था, आज भारतीय जनता पार्टी के सरकार में ये देश की जनता को अंग्रेजों जैसा बर्ताव करने के लिए सरकार तैयार बैठी है। हमारा किसान भाई बिल्कुल सही है, न्यूनतम मूल समर्थन जब तक नहीं आएगा तब तक हमारा जनता, हमारा किसान, हमारा देश का किसान आज तक जो बैठा है, इनको समर्थन देना पड़ेगा। अभी तो हमारे राकेश टिकैत जी बड़े होकर भाषण दे रहे हैं, अभी तो ये अंगड़ाई है, 26 जनवरी आ रही है। 26 जनवरी को एक किसान जब मार्च करेगा दिल्ली के जंतर मंतर से लेकर के, एक तरफ हमारे जो धन ये लोग देते हैं, दिखाते हैं, उसके बाद जब किसानों का धरना चलेगा तब ये कहाँ जाएंगे? अगर उन पार्कों को ये कि, कि, किसान ट्रैक्टर लेके जोतना शुरू कर देगा, कहाँ जाएंगे? बड़ी बड़ी बिल्डिंगों में बैठ करके आप किसानों का भाग्य विधाता बनना चाहते हो।